हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आयुष और आप सुन रहे हैं AG's Podcast. आज के इस पॉडकास्ट में मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसी बुक्स के बारे में जो आपकी लाइफ चेंज कर देगी। इन बुक्स को पढ़ने के बाद आपकी सोचने की क्षमता बढ़ जाएगी और इन बुक्स को पढ़ने के बाद आपको आपकी माइंड की पावर का पता लगेगा कि आपका माइंड कितना पावरफुल है। ये बुक्स आपको आपके सबकॉन्शियस माइंड के बारे में बताएगी और उसके साथ ही आपको स्पिरिचुअल नॉलेज भी देगी। और वैसे भी कहते हैं ना, किताबें इंसान की सबसे अच्छी दोस्त होती है और किताबें आपको वो सभी बातें जिनको सीखने में इंसान की ज़िंदगी निकल जाती है आपको कुछ ही समय में सिखा देती है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ उन टॉप फाइव बुक्स के बारे में। इस लिस्ट में नंबर वन पर आती है autobiography of a yogi, एक योगी की आत्मकथा। इस बुक को लिखा है परमहंस योगानंद ने। ये बुक उनके लाइफ के ऊपर लिखी हुई है। ये बुक्स हमें बताती है एक सिद्ध पुरुष की जीवन गाथा के बारे में। ये पुस्तक जीवन दर्शन के तमाम पक्षों से न सिर्फ हमें रूबरू कराती है बल्कि योग के अद्भुत चमत्कारों से भी परिचित करवाती है। ये बुक हिंदी में भी अवेलेबल है। अगर आप इन बुक्स को खरीदना चाहते हैं तो मैं इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां जाकर इनको खरीद सकते हैं। नंबर दो पर आती है rich dad poor dad. इस बुक के राइटर है रॉबर्ट टी कियोसाकी। इसमें उन्होंने अपने दो फादर्स की बात कही है, एक फादर जो रिच है, दूसरे फादर जो पुअर है। पुअर फादर उनके खुद के फादर हैं और रिच फादर उनके बेस्ट फ्रेंड के फादर हैं। पुअर फादर अपने ट्रेडिशनल तरीकों से काम करते गए और ज़िंदगी भर फाइनेंशियली स्ट्रगल करते हैं, और जो रिच फादर हैं उन्होंने ट्रेडिशनल तरीकों को बदलकर नए तरीकों से काम किया और हवाई के सबसे अमीर आदमी बने। इस बुक को पढ़ने से आपका नज़रिया बदलेगा कि आप कैसे अपने माइंड सेट से ज़्यादा कमा सकते हैं और ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हैं, और आपको पता लगेगा कि पैसा आपके लिए कैसे काम कर सकता है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है पॉल कोएलो की बुक the alchemist. ये बुक पिछले 25 सालों से इंटरनेशनल बेस्ट सेलर है। The alchemist एक शेफर्ड की कहानी है जो पूरी दुनिया का खजाना हासिल करना चाहता है। बहुत कोशिशों के बाद भी जब उसे वो खजाना मिलता है तो उसे पता चलता है कि वो खजाना तो पहले से ही उसके पास था, जो वो खुद था। ये बुक आपको दुनिया को अलग नज़रिए से देखना सिखा देगी। नंबर फोर पर आती है think and grow rich. इसे लिखा है नेपोलियन हिल ने। इस बुक में इन्होंने सक्सेसफुल लोगों के कुछ रूल्स बताए हैं जिनको फॉलो करके कोई भी सक्सेसफुल बन सकता है। इस बुक को लिखने के लिए नेपोलियन हिल ने 20 साल से ज़्यादा की स्टडी करी थी। और आप ही सोचो, जब किसी बुक को लिखने के लिए इतनी स्टडी किया की गई हो तो उसका इम्पैक्ट कैसा होगा। नंबर फाइव पर है the power of your subconscious mind, आपके अवचेतन मन की शक्ति। इस बुक को लिखा है जोसेफ मर्फी ने। हमारे सबकॉन्शियस माइंड की वजह से ही हमारी आदतें, हमारे बिहेवियर, हमारे थॉट्स होते हैं। इस बुक में जोसेफ मर्फी ने बताया है कि आप किस तरह से अपने सबकॉन्शियस माइंड का सही तरीके से यूज़ करने के बाद उसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हो। तो ये थी वो पांच बुक्स जो आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब का बटन दबाइए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके।